नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का भाई फिर से स्वागत है Akshat Stud Farm के पार्ट टू के अंदर। और भाई आपने Akshat Stud Farm के पार्ट फर्स्ट के अंदर देखा था भाई विराट नाम का जो बच्चा है, जिसका बाप है भाई विजय देव और विजय देव का बाप है भाई कन्हैया। एक डिफरेंट ब्लड लाइन का ये बच्चा है और इसकी जो कवरिंग फीस है वो भाई एक लाख रुपए है। तो जो भी भाई अपनी जो घोड़ियाँ हैं वो मैट कराना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर चल रहा होगा और घोड़े के भी विजुअल चल रहे होंगे, तो आप बच्चा भी देख सकते हैं। अगर कोई भाई अपनी घोड़ी मैट कराना चाहे तो आप अपनी भी घोड़ी मैट करा सकते हैं। बाकी इस वीडियो के अंदर भी हम आपको भाई इसी फार्म का एक और बच्चा इस वीडियो के अंदर आपको दिखाने वाले हैं। तो सर अगर मैं बात करूं, जो बच्चा हम लोगों को दिखा रहे हैं, क्या नाम है इस बच्चे का?
इस बच्चे का नाम ब्लैक स्टार है।
ब्लैक स्टार।
ये वीर सावरकर का बच्चा है। वीर सावरकर एक अबलग घोड़ा था राजस्थान में, और वीर सावरकर काला कांटे का बच्चा था।
हम्म हम्म बिल्कुल, काले कांटे का। और माँ की तरफ से सर?
तो माँ की तरफ से इसकी मदर तूफान की बेटी हुई।
तूफान की बेटी। और उम्र में कितना हो गया सर ये?
ये तकरीबन साढ़े अट्ठाईस मंथ का हो गया होगा अभी।
साढ़े अट्ठाईस मंथ का। और हाइट, और हाइट में कितना होगा सर?
अट्ठाईस मंथ हो चुकी है। हाइट अभी सिक्सटी थ्री प्लस है इसकी।
सिक्सटी थ्री प्लस। और मार्किंग?
और माथे पे पट्टा है, तीन पाँव सफ़ेद माथे पे पट्टा है और बिल्कुल ब्लैक है ये।
हम्म तीन पैर सफेद है। मेरे को लगता है पढ़ाई लिखाई करने के बाद में ये भी थोड़ा सा समझदार तो हो ही गया है ना।
हाँ, ये उम्र का तकाजा है, इस उम्र में घोड़े थोड़ा तूफान करते ही है, फिर ग्रेजुअली ट्रेनिंग मिलने पे सही हो जाते हैं धीरे धीरे, और फिर जब चार दांत करते हैं तो एक मेच्योर घोड़ा बन के हो जाते हैं, मेच्योरिटी आ जाती है उनमें।
हम्म <laughs> हाँ हो जाते हैं। तो सर जैसे
ये भी खूबसूरती में बहुत अच्छा बच्चा आपको दिख रहा होगा।
क्या क्वालिटी नजर आती है सर आप, आपको क्या क्वालिटी नजर आती है इस बच्चे के अंदर, क्या खासियत लगती है?
इस बच्चे के अंदर अब आप देखो कांटे वाली जो लाइन है, काले कांटे की लाइन, उसमें ब्यूटी आती है, और जो ब्यूटी कंपोनेंट्स है उसमें बॉडी की फीचर हो गई, फिर लेग की डिफरेंट जो सफ़ेद आप देख रहे हो, तीन सफ़ेद एक पूरा पूरा पट्टा आ रहा है वो,
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
ईयर प्रोफाइल आप देखो, आइज़ की उभार, तो एक ब्यूटी कंपोनेंट कूट कूट के भरी रहती है कांटे वाले लाइन में।
हम्म हम्म बिल्कुल।
और खास करके आप अगर देखो तो कांटे की बेटियां कांटे के जैसे मिलेगी, पर जो कांटे का बेटा है उस पर कांटा अपने कैरेक्टर पास नहीं करता, बेटियों पे करता है पर बेटों पे नहीं करता है।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
फिर नेक्स्ट जनरेशन में आ जाता है वो। तो ये तो जेनेटिक सारी चीज़ें हैं, so which we do not have any control on that, और कोई भी इस पर कंट्रोल नहीं कर सकता। ये तो एक अलग ही खेल है।
बाकी सर इसकी भी कवरिंग चालू है ना अभी?
हाँ, इसकी अभी कवरिंग नहीं दे रहा हूँ, इसको इसकी कवरिंग नहीं दे रहा हूँ अभी, नहीं इसकी कवरिंग रोका हुआ हूँ अभी।
अच्छा नहीं दे रहे हो? अच्छा चालू नहीं करा? कितने टाइम में करो?
जस्ट दो दांत हो रहा है तो इसको अभी रोक के करेंगे कवरिंग चालू।
हाँ जब भी कितने टाइम और लग जाएगा चालू होने में?
दो एक महीने बाद सोच रहा हूँ इसको चालू करूँगा।
दो एक महीने बाद।
हाँ, पूरा दो दांत पूरे तरीके से आ जाए उसके बाद दो चार महीने बाद, इनफैक्ट नेक्स्ट सीजन से ही शुरू करूँगा इससे।
हाँ हाँ। बाकी मेरे को तो आपकी सबसे मैंने ये जो लोकेशन है इसमें वीडियो बनाने में बड़ा मजा आया, यानी ग्रीनरी में जब घोड़ा आता है तो यानी कि अपना भी दिल खुश हो जाता है और लगता है यार जितनी वीडियो बना लो उतना कम है।
हम्म ये हम्म, अब ये क्या है ना, जिस लोकेलिटी में आप हो, ये इसमें काफ़ी फार्म हाउसेज हैं यहाँ पे, मतलब तकरीबन,
हम्म हम्म हम्म। आपके यहाँ तो मेरे को लगता है इस एरिया में फार्म ही फार्म है बस, और मकान तो दिखते ही नहीं है।
हाँ हाँ बिल्कुल, ये फार्म वाली एरिया ही है पूरी, दिल्ली की फार्म वाली एरिया है।
हाँ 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 हाँ
तो यहाँ पे तकरीबन पाँच सौ से ऊपर फार्म हाउसेज है, वो वहीं से शुरू हो जाती है और पूरी ये स्ट्रेच पे चलती है।
बिल्कुल। हम्म
तो एक और साथ में अरावली रेंज भी चल रही है, तो एक नेचर भी है आपके पास, पोल्यूशन से भी आप दूर हो because you are connected to the jungle areas.
हम्म
और ये जो पाँच सात सौ फार्म हाउसेज है, एट ए स्ट्रेच है पूरी, तो एक ओवरऑल एक अलग फील टच है दिल्ली में रहते हुए भी। You are again in the lap of the nature.
पर आदमी को अगर जैसे ऐसे फार्म दिखावे तो आदमी को यकीन नहीं होगा एक बार को कि ये दिल्ली में होगा, क्योंकि मेरे को लगता है कि दिल्ली में देखो बहुत बहुत भीड़ भाड़ वाला इलाका है, पर इस मेरे को लगता है कि जो फार्म हाउस वगैरह है वो इसी एरिया में होंगे, क्योंकि अगर मान ले चलो अभी कोई आदमी कहेगा मेरा कश्मीरी गेट में फार्म हाउस है तो कैसे बना लेगा वहाँ पे, या चांदनी चौक में।
हाँ, फार्म हाउसेज इधर ही है। जो दिल्ली में फार्म हाउसेज है ये स्ट्रेच में है और कुछ आपको एयरपोर्ट के पास है, बस यही दो लोकेलिटी में है, बाकी जगह तो फार्म हाउसेज।
हाँ हाँ। हम्म। बाकी ऐसे बोल सकते हैं कि जन्नत है फार्मों पे। <laughs>
वो तो अब आप बताओगे, आपने विजिट किया, देखा, कैसा फील हुआ आपको, आपकी वाइब्स कैसी लगी?
मैंने विजिट करा, मेरे को तो मैं यानी कि ऐसा बहुत अच्छा फील होता है यानी कि। और दूसरा ये कि जो घोड़ा घोड़ी भी रहते हैं तो मेरे को लगता है उनको भी बहुत अच्छा फील होता होगा, क्योंकि जब भी देखो घोड़ा घोड़ी एटीट्यूड बराबर देते हैं मस्ती टाइप से, तो क्या एक वीडियो बनाने में।
काफ़ी डिमांड है यहाँ फार्म हाउसेस का, काफ़ी डिमांड है एक्चुअली। यहाँ पे जो फार्म्स बन रहे हैं उसमें मेरी भी योगदान रहती है, लाइक वहाँ पे जो भी ट्रीटमेंट है उसकी डिज़ाइनिंग वगैरह सारा मेरे क्लाइंट्स हैं जो बिल्डर्स हैं, जो प्रॉपर्टी डेवलपर्स हैं, तो काफ़ी सारी प्रॉपर्टियाँ लेके हम लोग आए हैं यहाँ पे और आने वाले दिनों में भी अच्छी खासी प्रॉपर्टी लेके आ रहे हैं।
हम्म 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 तो आप सर अपने जो हम्म बिल्कुल ओके हाँ हाँ।
जो बिल्डअप बिल्डअप एरिया है फार्म हाउसेस की, मैं फार्म हाउसेस की बात कर रहा हूँ, विथ गुड डिज़ाइन और बिल्कुल वास्तु और एनर्जी पैटर्न के हिसाब से उसमें जो भवन बनी रहेगी वो सारी चीज़ वो मैं करता हूँ यहाँ पे।
तो सर कभी कभार जैसे आपके फार्म पे आपके जैसे क्लाइंट वगैरह आते हैं, तो कभी कभार आप कह देते हो कि क्लाइंटों को भी भाई घोड़े रखो, इससे भी आप <laughs> हाँ।
हम्म। मैं मैं बहुत सारे क्लाइंट को घोड़ा रखवाया हूँ और अभी हमारे तकरीबन बारह पंद्रह क्लाइंट्स पैन इंडिया हैं जिनको मैं घोड़े का फार्म खुलवाने जा रहा हूँ।
हम्म हम्म।
इस साल के अंदर अंदर में मेरी तकरीबन बारह से पंद्रह फार्म्स घोड़े के खुलेंगे जो मेरे क्लाइंट्स हैं, क्योंकि मैं तो वैसे भी बहुत सारे क्लाइंट के यहाँ घोड़े बंधवा दिया हूँ उनके फैक्ट्री में।
बिल्कुल। बाक बिल्कुल। हम्म
फैक्ट्री वालों के पास तो बड़ी बड़ी जगह होती है, बोले बनाओ एक घर और डालो एक घोड़ा, एक बंदे को रख दो, देखो फर्क खुद ही दिखेगा।
हम्म हम्म <laughs> बिल्कुल।
और लोगों ने किया, फर्क लोगों को दिखा, बिल्कुल लगा।
हाँ लगा।
अब जो चीज़ एक्चुअल में घटित हो रही है वो तो होगी,
यानी घोड़ा रखने से जिंदगी के अंदर बाहर तो आती है यानी कि है।
बिल्कुल आती है। यकीन ना हो तो रख के देख ले कोई। लेकिन हाँ, आप जितना अच्छा जानवर रखते हो उसकी वाइब्स उतनी अच्छी होती है।
<laughs> हाँ हाँ बिल्कुल।
आप बोलते हैं ना ब्लड लाइन वाला, ब्लड लाइन वाला, what is blood line?
हाँ
Blood line आपको ये इंश्योर करता है कि ये इस खानदान से है। और जैसे लड़कों में भी देखते हैं ना, बच्चों में भी देखते हैं शादी कराने से पहले कि अगर लड़की बेटी ला रहे हैं अपने घर में तो किस खानदान की है वो, है ना, या बेटी को दे रहे हैं दूसरे घर में तो खानदान कैसा है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो बस सेम चीज़ वही है घोड़ों में।
तो घोड़ों में भी वो खानदान खानदानी हो गया।
ब्लड लाइन क्या है? ब्लड लाइन वही बताता है कि कौन से खानदान से है, अच्छे खानदान से है तो उसमें संस्कार अच्छे होंगे, उसकी वाइब्रेशंस अच्छी होगी।
हाँ।
वो आप जब आपके स्टेबल में बनेगा जाके तो आपकी वाइब्रेशन को ठीक करते होता है वो, तो एक अलग फील और टच आने लग जाती है।
हाँ तो सर जैसे आप बता रहे थे एक शो के बारे में कि आप आने वाले टाइम में एक शो भी ऑर्गेनाइज कराने वाले हो, तो मैं जानना चाहूँगा जो भी हमारे लोग देख रहे हैं उनको भी हम बताना चाहेंगे कि अपडेट पहले देना जरूरी है।
हम्म।
किस तरीके का शो कराने वाले हो, क्या उस शो की थीम रहने वाली है, क्या-क्या चीज़ उस शो के अंदर होगी, तो उस शो के बारे में भी आप एक बार, मेरे को तो पता है, तो बाकी जो सारे लोग हैं उनको भी एक अपडेट दें।
<laughs> ये ये आपके चैनल के माध्यम से मैं सारे अश्वपालकों को
हम्म
ये सूचना देना चाह रहा हूँ कि एक बड़े लेवल पे शो लेके मैं दिल्ली में आ रहा हूँ।
बिल्कुल।
हमारे साथ कुछ और लोग भी जुड़े हुए हैं
हम्म
और ये जो शो है ये इंटरनेशनल लेवल की शो होगी, जहाँ के जहाँ पे मिडिल ईस्ट से अरेबियन घोड़े भी आएंगे और our Marwari breed will be competing with Arabian horses as well.
बिल्कुल। hmm
और इसमें मैं सोच रहा हूँ काठियावाड़ी को भी शामिल करने का, उसके अंदर अपनी वर्किंग चल रही है।
अच्छा, काठियावाड़ी।
हाँ,
हाँ हाँ।
और ये मोस्ट प्रॉब्ली थ्री या फोर डेज़ की शोज़ रहेगी, जिस जिसमें अगर आप देखें तो कुछ स्पोर्ट्स इवेंट भी हमने ऑर्गेनाइज किया है।
हम्म बिल्कुल।
Endurance is one of them, endurance उसमें वन ऑफ देम है।
हम्म
अभी शो जंपिंग की अभी डिस्कशन चल रही है, tent pegging of course will be there.
बिल्कुल।
तो endurance, tent pegging, एंड ड्रेसाज पे भी अभी डिस्कशन चल रही है, तो मोस्ट प्रॉब्ली ड्रेसाज भी लेके हम लोग तीन से चार इवेंट्स उसमें कराएंगे।
बिल्कुल। यानी स्पोर्ट्स में भी पूरा योगदान रहेगा यानी कि, है ना?
स्पोर्ट्स को अगर बढ़ावा नहीं मिलेगा तो फिर ये एक्सपेंशन और स्प्रेड उस लेवल पे नहीं हो पाएगा।
हम्म हम्म।
वैसे तो अच्छा खासा एक्सपेंशन के मोड में आज की डेट में मारवाड़ी इंडस्ट्री अभी भी इन्फेंसी पे है, पर ठीक है, it will take another four to five years mature होने में, पर एक बार मैच्योर होने पे एक अलग परिदृश्य हो जाएगी।
हम्म हम्म। तो सर क्यों लगा कि शो कराना चाहिए? इतने शो तो वैसे भी हो रहे हैं ना इंडिया में।
देखिए, शोज़ जितने ज़्यादा होंगे उतनी अच्छी है घोड़ों के लिए।
हम्म हम्म।
मैं तो कहूँगा और से ज़्यादा से ज़्यादा शोज़ होनी चाहिए, और इधर शोज़ की तादाद बढ़े भी है, तो उससे बेनिफिट पूरे इंडस्ट्री को है, हर अश्वपालक को बेनिफिट है।
बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि शो हो रहा है तो किसी को नुकसान हो रहा है, उसके फ़ायदे ही मिल रहे हैं।
बिल्कुल। इस शो का नुकसान तो कुछ है नहीं।
और जितना भी ज़्यादा शोज़ होंगे उतना प्रोत्साहन इस इंडस्ट्री को मिलेगी।
हाँ।
और अब अब तो ये एज ए इंडस्ट्री अपने आप को प्रोजेक्ट कर रही है।
हम्म।
तो मेरी सारे अश्वपालकों से अपील है कि आप प्रोफेशनली इसमें पार्टिसिपेट करें और आगे बढ़ें। शो की बात नहीं कर रहा हूं मैं, प्रोफेशनली पार्टिसिपेट किसमें करें, इस इंडस्ट्री में।
हम्म। बिल्कुल।
ये एक उद्योग का रूप लेने जा रहा है, तो सिस्टमैटिक अभी से होने लग जाएंगे तो आने वाले दिनों में एक प्रोफेशनली अच्छा बेनिफिट भी होगा और आप अपने एंड ऑफ द डे शौक भी पूरा करोगे और पॉजिटिव ऊर्जाओं के भी संरक्षण में रहोगे आप।
हम्म। तो बाकी सर ये जो आप शो कराने वाले हो लगभग कितने टाइम बाद ऑर्गेनाइज होगा, यानी कि कितना टाइम, जैसे आपकी तो अभी प्लानिंग चल रही है ना?
ये अब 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 शो शो की प्लानिंग चल रही है और आप देख लो ये ये जो सीज़न गर्मी की शुरू हो गई है तो पॉसिबल तो है नहीं।
हाँ। हाँ बिल्कुल, अब अगले सीजन में।
अब विंटर विंटर से ही शो चालू होती है। नॉर्मली आप देखो तो पहला शो पुष्कर से शुरू है ना, उसके बाद ही शो सारी होती है, क्योंकि क्लाइमेट को भी देखना पड़ता है जिसमें घोड़े भी कंफर्टेबल हों और घोड़े के साथ जो आ रहे हैं वो भी कंफर्टेबल फील करें, और दिन के टाइम में प्रोग्राम होती है तो सारे ऑडियंस भी कंफर्टेबल फील करें।
बिल्कुल हाँ। बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये नॉर्मली नवंबर से फेब तक की या या फिर फर्स्ट मार्च तक होती है। तो मैंने प्लान किया है तकरीबन मंथ ऑफ फेब में, फरवरी मंथ में।
फरवरी के में।
तो मेरी सभी अश्वपालक से अनुरोध है,
तो भाई हम्म हम्म।
अपील है कि आप लोग सभी तैयारी में लगे, इंड्योरेंस भी रहेगी उस शो में, इवेंट में, स्पोर्ट्स भी बढ़ चढ़ के हिस्सा लें।
यानी स्पोर्ट्स में भी बढ़ चढ़ के हिस्सा ले।
और मैं चाहूँगा कि मारवाड़ी घोड़े ज़्यादा से ज़्यादा स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हों और अरेबियन हॉर्स के साथ हमारे घोड़े कम्पीट करेंगे, दो इंडियन ब्रीड, हाँ ठीक है।
बिल्कुल। हम्म हम्म। मजा आ जाएगा। <laughs> हाँ
और उसमें शेख्स भी आ रहे हैं, शेख साहब को भी हमने इनविटेशन दिया है, उनसे भी हमारी बातें चल रही हैं, तो वहाँ से भी शेख्स आ रहे हैं, कतर से भी आ रहे हैं,
हाँ हाँ। मेरे लगता है कि सर के क्लाइंट विदेशों में भी बहुत है, तो विदेशों से भी बहुत सारे लोग आने वाले।
हाँ वहाँ से भी आ रहे हैं, यूरोपियन यूनियन से भी लोग आ रहे हैं। और एक हमारी कोशिश है एक बड़ा और अच्छा इवेंट हो, और इसमें जो अवार्ड एंड रिवॉर्ड्स है वो भी हमने एक अच्छे लेवल पे प्लान किया है।
हाँ हाँ। हाँ।
अब इनफैक्ट ब्रांड तो अभी बता दूंगा, पर मॉडल्स की डिसीजन के बाद ही आ पाएगी।
ना ना, वो अपन एक सारी अपडेट एक साथ नहीं देनी, वो धीरे धीरे देंगे अपडेट।
हाँ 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 बिल्कुल, तो उस तरीके से लेके आ रहे हैं।
<laughs> बाकी ये कि जो प्राइज मनी रहने वाला है, जो भी चीज रहेगी वो बहुत टॉप लेवल की रहने वाली है।
और एक और इसमें लग्जरी क्लास व्हीकल हम डाल रहे हैं, मे बी मर्सिडीज और ऑडी और बीएमडब्ल्यू, इन तीनों ब्रांड से एक गाड़ी उठाएंगे और जो चैंपियन ऑफ चैंपियन घोड़ा होगा या घोड़ी होगी, जो भी एनिमल होगा, उसे एक लग्जरी क्लास व्हीकल मिलेगा।
बिल्कुल। हाँ हाँ। अच्छा। हम्म। इतनी महंगी गाड़ी सर?
तो इतने महंगे घोड़े भी तो हैं, अब करोड़ों के घोड़े हैं, अब तो लाखों के हैं ही नहीं, तो दे डिजर्व दैट.
हाँ हाँ हाँ, ये बात तो है। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। मेरे लगता है आपने तो प्राइज मनी बहुत ज्यादा कर दी। <laughs> मेरे लगे कि ऐसा ना हो हिंदुस्तान के सारे घोड़े आ जावे, जगह कम पड़ जावे। <laughs>
उसमें सर्टेन क्राइटेरियाज भी होंगे, क्योंकि अब दिल्ली में प्रोग्राम हो रही है तो बहुत सारे पैरामीटर्स पे भी हमें काम करना है।
हाँ हाँ। तो उस पर अभी प्लानिंग चालू रहेगी, है ना?
मेडिकल चेकअप वगैरह सारे हर जगह हमारी डॉक्टर्स की टीम रहेगी वो मेडिकल चेकअप के लिए, वहाँ से आप सर्टिफिकेट लेके प्रोवाइड कराओगे, फिर आगे की तो इसकी और भी जो जानकारियाँ <coughs> आपके चैनल के थ्रू दिया जाएगा टाइम टू टाइम।
हम्म। हम्म। वो भाई चैनल के द्वारा आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। बाकी भाई इस जो वीडियो है उसके अंदर आपने देखा भाई ब्लैक स्टार बच्चा। बाकी हम भाई आपको दूसरे और वीडियो के अंदर और भी जो बच्चे हैं और जो घोड़ियाँ हैं वो हम आपको भाई पार्ट थ्री के अंदर दिखाएंगे। Okay sir, thank you.